मेरा नाम सुरभि गौतम है, मैं आगरा यूपी से हूँ। मेरी फैमिली में मम्मी पापा हैं और मेरे दो छोटे भाई बहन हैं। मैं सबसे बड़ी हूँ, eldest daughter. Three major takeaways. इस वर्कशॉप से मैंने इतना कुछ सीखा है कि मुझे मेजर तो कुछ समझ ही नहीं आ रहा, मुझे सभी मेजर लग रहा है अपने हिसाब से। तो सबसे पहले सुख को जाना है। आ, मतलब हम लोगों में ऐसा होता है कि हम लोग खुशी या तो चीज़ों में ढूंढते हैं या दूसरे इंसान में ढूंढते हैं, लेकिन जो सुख है वो हमारे अंदर ही होता है। हमें उस, हम उसको खुद में ढूँढने की जगह हर जगह ढूंढते हैं उसको, चीज़ों में, मतलब फिजिकल फैसिलिटीज ज़्यादातर। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ मतलब ट्रस्ट और रेस्पेक्ट। मैंने इनका असली मतलब अब जाना है। जब से मतलब मैं पहले से जो ट्रस्ट को सोचती थी, मतलब मैं बहुत आसानी से कह देती थी कि ये मुझ पर ट्रस्ट नहीं करता या फिर ये मुझ पर ट्रस्ट नहीं करती, लेकिन मुझे ट्रस्ट का मतलब खुद से नहीं पता था, मैं डिफाइन नहीं कर पाती थी। लेकिन मैंने पहली बार मतलब ट्रस्ट की डेफिनेशन को इस वर्कशॉप में समझा। और रेस्पेक्ट, मतलब ये जो ट्रस्ट फाउंडेशन ऑफ जो रिलेशनशिप है, जो फाउंडेशन है ट्रस्ट, तो मुझे ये सब पहले नहीं पता था। हम लोग सीधा केयर पर जाते हैं या फिर ग्रेटिट्यूड पर जाते हैं या सीधा लव पर जाते हैं, तो इसमें हमने जाना कि नहीं, ट्रस्ट is the foundation. अगर ट्रस्ट है उसके बाद ही हम आगे बढ़ सकते हैं। नेक्स्ट is respect. Respect तो मतलब अब मुझे समझ में आ रहा है, हम किसी की ऐसे ज़्यादा तारीफ कर देते हैं। सर ने बताया हमको कि रेस्पेक्ट is right evaluation. हम लोग किसी को ओवर इवेल्युएट करते हैं तो वो भी उसकी रिस्पेक्ट नहीं हुई, फिर तो अंडर इवेल्युएट करते हैं, मतलब किसी को सही मापना वो उसकी रिस्पेक्ट करना होता है। नेक्स्ट जो चीज़ मैंने देखी वो नेचर वाली। हम लोग नेचर को सिर्फ एक्सप्लॉइट करते रहते हैं, हमारा ध्यान अपनी सुख सुविधाओं को पूरा करने में इतना ज़्यादा लगा हुआ है, अपनी फिजिकल फैसिलिटीज़ को पूरा करने में इतना ज़्यादा हमारा ध्यान लगा हुआ है कि हम नेचर की तरफ ध्यान नहीं देते हैं। और हमें ये समझना चाहिए कि नेचर में जो भी चेंजेस आ रहे हैं लेवल से आ रहे हैं, हम सिर्फ वो हम ही हैं जो इसको सुधार सकते हैं। वी हमको ये एक्सपेक्ट नहीं करना चाहिए कि कोई आ, कोई प्रोग्राम चलेगा या कोई एनजीओ आएगा या किसी बड़े लेवल पर जब कोई अधिकारी आएगा तब वो इस चीज़ को देखेगा। नहीं, जो भी है we should feel responsible for everything. Individual level पर यही कि हमारे आयुर्वेद में भी ये आत्मा वाला और शरीर वाला कॉन्सेप्ट है, तो इसके बारे में हमें पहले से भी पता था और बचपन से भी ये चीज़ें पता थी कि हाँ, एक शरीर अलग होता है और अंदर एक कॉन्शियसनेस होती है वो अलग होती है। फैमिली लेवल पर जैसे हम घर में भी हमारी झगड़े होते रहते हैं कि अरे नहीं मेरे को ये चाहिए था, मेरे लिए ये नहीं किया आपने, या फिर भाई बहनों से भी झगड़े हो जाते हैं, मैंने तुमसे ये कहा था ना, तुमने ये क्यों नहीं किया। तो ये चीज़ हमें सर ने जो समझाई कि want to do and able to do, कि हम क्या चाहते हैं और हमारी एबिलिटीज़ क्या हैं, कॉम्पिटेंसी। हो सकता है हम जो सामने वाले से चाह रहे हो उसकी वो कॉम्पिटेंसी ही ना हो करने की, बट हमारी ये जो एक्सपेक्टेशंस होती हैं उससे कि नहीं तुमने नहीं किया, हो सकता है हम ये भी तो बोल सकते हैं कि तुम ये नहीं कर सकते थे इसलिए तुमसे नहीं हुआ। तो ये चीज़ बहुत अच्छी लगी मुझे सम, समझने में। मतलब इससे ये है कि अब किसी के लिए किसी की डाउट इंटेंशंस पर डाउट नहीं रहेगा। नेक्स्ट, सोसाइटी लेवल पर we should feel responsible, individual should feel responsible for everything. अगर हम नहीं चाहते तो हम कोई चेंज नहीं ला सकते। वी मतलब हम सर ने इसमें कॉमन गोल की बात की थी कि सारे लोगों का कॉमन गोल एक ही है, लेकिन वो डिस्ट्रैक्ट हो रहे हैं चीज़ों से। Next, behaviour before and now. इतनी जल्दी चेंज नहीं आता है, पर जब ये वर्कशॉप चल रही थी तो मेरी मेरी एक फ्रेंड से लड़ाई चल रही थी, झगड़ा चल रहा था, तो मतलब फिर लेकिन इस लेकिन जब सर ने बताया, सर ने बस दो चीज़ बोली, संबंध या विरोध। तो वो चीज़ मेरे दिमाग में चल रही थी, संबंध या विरोध, मुझे क्या चाहिए। तो फिर नेचुरल एक्सेप्टेंस is संबंध। उसके बाद मैंने समझा कि नहीं, मैं शायद ज़्यादा एक्सपेक्ट कर रही हूँ, उसकी कॉम्पिटेंसी इतनी नहीं होगी। तो फिर मैंने धीरे धीरे चीज़ों को समझा और झगड़ा सॉर्ट आउट हुआ। उसके बाद मैं बहुत ही मतलब गुस्सैल टाइप की लड़की हूँ, मतलब मैं ऐसी हूँ, मैं घर में बड़ी हूँ, तो ये होता है ना कि बड़ा होता है तो उस पर रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती हैं। तुम्हारे छोटे भाई का होमवर्क नहीं हुआ तो तुमने क्यों नहीं कराया, तुम्हारी जिम्मेदारी है। छोटे भाई बहन तो बड़ी बहन से ही सीखते हैं ना। तो ये चीज़ मेरे घर में बहुत ज़्यादा है कि हर चीज़ की रिस्पॉन्सिबिलिटी मुझ पर, बाहर का कुछ काम होता है उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी मुझ पर, घर का कुछ काम होता है उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी मुझ पर। और मेरे घर में ऐसा भी नहीं है कि तुम लड़की हो तो तुम ये काम नहीं करोगी, वो काम नहीं करोगी, सब करोगी। तो इससे क्या होता है कि मैं कई चीज़ों को अपने मन में रखना शुरू कर देती हूँ कि मुझे लगता है कि नहीं, मैं अगर बोलूँगी तो शायद उनको अच्छा नहीं लगेगा, तो इन चीज़ों को मैं मन में रखना शुरू, इरिटेशन आती है। तो अब मैंने इस वर्कशॉप के बाद ये सीखा है कि चीज़ों को पकड़ कर नहीं बैठना है। मैं चीज़ों को बहुत पकड़ के बैठती हूँ, अगर कोई मुझसे बुरा बिहेव कर देता है तो मैं उसको पकड़ के बैठ जाती हूँ कि नहीं ऐसा क्यों हुआ। तो अब मैं उसको let go करना सीखूंगी इस वर्कशॉप के बाद से। Next, content in your academics. हमारे आयुर्वेद में आत्मा और शरीर को अलग माना है, और जो आयुर्वेद है वो सिर्फ शरीर का ट्रीटमेंट नहीं करता, वो मन का भी ट्रीटमेंट करता है। तो हमने अपने मन को सही रखना सीखा, अपने मन में स्थिरता लाना सीखा, तो आयुर्वेद के ट्रीटमेंट के लिए ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। Next is future plans for my personal transformation. यही कि मैं अपने मन में चीज़ों को नहीं रखूंगी, चीज़ों को let go करना सीखूंगी, ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस नहीं लगाऊंगी, और खुद के इमोशंस पर कंट्रोल तो मुझ पर नहीं होता है, पर मैं कोशिश करूंगी। नेक्स्ट, सोसाइटी के लिए मैं सबसे पहले इस वर्कशॉप के बारे में अपने भाई बहन और मम्मी पापा को ज़रूर बताऊंगी। और एट the end आज होलिका दहन है, तो आप सब लोग भी अपने जो किसी के डाउट और इंटेंशन है या किसी के लिए मन में कुछ द्वेष है या फिर किसी भी तरह की गलत फीलिंग है, उसको आज होलिका दहन में जला देना। At the end happy Holi.